बिहार के मोतीहारी के सूफियाना खातून हत्याकांड का खुलासा हो गया है। बता दें कि घटना के बारे में डीएसपी अशोक कुमार का कहना है कि सूफियाना की कई लड़कों से दोस्ती थी। इस बात की जानकारी उसके छोटे भाई रिजवान को हुई। जानकारी मिलने के बाद रिजवान ने अपनी बहन सूफियाना को उन लड़कों से बात करने से मना किया, लेकिन मना करने के बाद भी सूफियाना उन लड़कों से बातचीत करती रही। समाज में हो रही बेइज्जती और लोक लज्जा के कारण छोटे भाई रिजवान, उसके मामा आजाद आलम सहित तीन लोगों ने सात जून की रात को उसका गला रेत कर हत्या कर दी। सुबह शव मिलने पर मृतका के पिता ने मामला दर्ज कराया। इस दौरान थाने में दिए गए आवेदन में पिता ने बताया कि मेरी बेटी सूफियाना अपने भाई को छोड़ने रात में अपने मामा के घर बगल के गांव गई थी, जिसके बाद बीच रास्ते में सूफियाना ने अपने भाई को बताया कि तुम अब यहां से चले जाओ, अब मैं भी यहां से चली जाऊंगी। ऐसे में रास्ते से भाई अपने मामा के घर चला गया, लेकिन सूफियाना देर रात तक घर नहीं पहुंची। इस दौरान परिजनों की ओर से काफी खोजबीन की गई, लेकिन उसका कहीं भी कोई अता पता नहीं चल सका। सुबह गांव के लोगों ने पास के सरेह में सूफियाना का शव देखा। शव को देखने के बाद पुलिस को घटना की जानकारी दी गई। इधर मामले में अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई। पुलिस के पूछताछ में आरोपी रिजवान और मृतका के मामा आजाद आलम ने पुलिस को बताया कि रिजवान ने रक्सौल से चाकू खरीदा था। सूफियाना की हत्या की प्लानिंग पहले ही कर ली गई थी। उसने बताया कि सात जून को सूफियाना की हत्या घर से महज 200 मीटर की दूरी पर की गई। वहीं हत्या के इस मामले में पुलिस ने मृतका के भाई और मामा को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उन आरोपियों के पास से हत्या में इस्तेमाल चाकू और कमीज बरामद भी कर ली है। साथ ही इस घटना में एक तीसरा व्यक्ति भी शामिल था, जो फिलहाल फरार है। उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है।